नमस्कार दोस्तों, आखिर किस वजह से फिलीपींस ने तेजस को रिजेक्ट करके F-16 और ग्रिपेन जेट को फाइनल किया है? क्या होगा अगर अमेरिका 500 से ज्यादा F-16 या F/A-18 fighter jets को यूक्रेन को दे देता है? क्या यूक्रेन अब रशिया को हरा पाने में कामयाब हो सकता है? ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वैभव पवार जी का सवाल है कि फिलीपींस ने तो हमारे ब्रह्मोस को खरीदा है, फिर तेजस को क्यों रिजेक्ट कर दिया? इसी तरह का सवाल अजय चौधरी जी का है। वो पूछते हैं कि क्या तेजस के रिजेक्ट होने की वजह F-16 और ग्रिपेन के सामने कमजोर पड़ जाना है? दोस्तों ये सवाल बार-बार पूछा जा रहा है। इस सवाल की थोड़ी हिस्ट्री आपके साथ शेयर करता हूं, फिर आप ही डिसाइड करना कि क्या वाकई तेजस को रिजेक्ट किया गया है या नहीं। फिलीपींस एक छोटा सा आइलैंड्स वाला देश है। फिलीपींस के पास काफी पहले F5A fighter jet होते थे जो अमेरिका से लिए गए थे। ये सभी 2005 में रिटायर कर दिए गए थे, यानी 2005 से आज तक फिलीपींस के पास एक भी स्टैंडर्ड फाइटर जेट नहीं है, जबकि ज्यादातर देशों के पास अच्छे फाइटर जेट्स मौजूद हैं। फिलीपींस को अपने ही देश के विद्रोहियों को कुचलने के लिए हल्के ट्रेनर कम फाइटर जेट की जरूरत पड़ी, तो 2015 में साउथ कोरिया से 12 FA-50 trainer jet लिए गए, जिन्हें लाइट अटैक जेट भी कहा जाता है। अब जब चाइनीज नेवल जहाज लगातार फिलीपींस को तंग कर रहे हैं, तो मजबूरी में फिलीपींस भी फाइटर जेट खरीदने की प्रोसेस में शामिल हुआ है। फिलीपींस में अमेरिकी मिलिट्री बेस भी है, तो जाहिर सी बात है अमेरिकी फाइटर जेट्स को खरीदने के लिए जबरदस्त अमेरिकी दबाव भी रहेगा। तो 2018-2019 में फिलीपींस ने अमेरिका से 12 F-16 block 70/72 fighter jets खरीदने का प्रस्ताव रखा। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट ने 12 F-16 वाइपर की कीमत बताई 2.43 बिलियन डॉलर्स। अब जानते हैं फिलीपींस का टोटल डिफेंस बजट कितना है, तो वो है मात्र 3.5 बिलियन डॉलर्स, जिसमें डिफेंस के सभी कर्मचारियों की सैलरी और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट व हेलीकॉप्टर फोर्स की मेंटेनेंस भी शामिल है। रही सही कसर कोविड 19 के समय पूरी हो गई, जब फिलीपींस की इकोनॉमी और खराब हो गई। तो फिलीपींस ने 12 F-16 वाइपर की डील से हाथ पीछे खींच लिए। उन्हीं दिनों एक रिपोर्ट सामने आई कि एक फ्रेंडली एयर एक्सरसाइज में स्वीडन के ग्रिपेन जेट्स ने चाइनीज J-11 jets को अच्छे से हरा दिया है। तो फिलीपींस ने ग्रिपेन जेट्स को खरीदने का मन बनाया, लेकिन इनकी कीमत भी F-16 वाइपर के आसपास ही है, तो मनी प्रॉब्लम के कारण ग्रिपेन के ई वेरिएंट को भी नहीं खरीदा गया। दोस्तों यहां यह बात ध्यान रखने लायक है कि अमेरिकी F-16 और स्वीडिश ग्रिपेन दोनों ही 2018-2019 से ही फिलीपींस एयरफोर्स के द्वारा शॉर्ट लिस्ट किए हुए हैं।
और तीन साल से चली आ रही यही रिपोर्ट पिछले दिनों फिर से पब्लिश की गई है। अब सवाल उठता है कि जब फिलीपींस पॉलिटिकल और रीजनल कारणों से सिर्फ F-16 या ग्रिपेन जेट ही खरीदना चाहता है और जिनको खरीदने के लिए जरूरी मनी भी अभी फिलीपींस के पास नहीं है, ना ही इनके लिए उसने बजट में कोई प्रोविजन रखा है, तो फिर इन सब के बीच भारत के Tejas Jet को Rejected क्यों बताया जा रहा है? ये सारा खेल है कुछ रिपोर्टर्स का जो चीजों को सनसनीखेज बनाने के लिए अपनी तरफ से चीजों को जोड़ देते हैं। अब इस 16 मई 2022 की रिपोर्ट को देखिए, जिसमें कहा गया है कि फिलीपींस Tejas Jet को खरीदने में इंटरेस्टेड है। उसके कुछ ही दिन बाद यानी कि 7 जुलाई 2022 की रिपोर्ट में तेजस को Rejected भी बता दिया गया। रेफरेंस के लिए एक ही बात बताई जाती है कि ब्रह्मोस मिसाइल की डील के बाद मई 2022 में HAL और फिलीपींस की एरोस्पेस डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के बीच एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया था, जिसमें भविष्य में फिलीपींस को भारत में बने एयरक्राफ्ट, फाइटर जेट और हेलीकॉप्टर बेचने की बात की गई है। अब आप खुद ही सोचिए कि जब भारत की तरफ से तेजस ऑफर ही नहीं किया गया, tejas fighter jet के ASA radar, sensor, jammers और मिसाइल पैकेज को इवेलुएट ही नहीं किया गया, तो तेजस रिजेक्ट कैसे कहा जा सकता है? उदाहरण के लिए देखिए कि भारत को अपने एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए लगभग 26 नेवल फाइटर जेट्स चाहिए। कितने महीनों से फ्रांस का राफेल एम और अमेरिकी F A eighteen super hornet Goa में ग्राउंड बेस्ड नेवल स्टेशन पर एक एक पैरामीटर की टेस्टिंग करवा रहे हैं। इस प्रोसेस के बाद ही प्राइस नेगोशिएशन की प्रोसेस शुरू होगी, तब जाकर एक फाइटर जेट चुना जाता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड कुछ बातें करना चाहूंगा। नए इन्वेस्टर और ट्रेडर्स को बहुत मुश्किल होती है ये समझने में कि शेयर मार्केट कोई नसीब का खेल नहीं है। नए इन्वेस्टर्स अपने दोस्तों या रिलेटिव्स को पूछ के इन्वेस्ट कर देते हैं, जिन्हें खुद उतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता, उसके चलते कभी-कभार भारी नुकसान भी हो जाता है। बिना नॉलेज के शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना हमेशा रिस्की होता है। अगर आपको अपनी मेहनत की कमाई शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करनी है तो आपको इसके लिए एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट जरूर लगेगा जो आपको सही गाइडेंस देगा। फाइनेंशियल एक्सपर्ट आपके रिस्क लेने की क्षमता के हिसाब से आपको सही इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस देता है। अगर आप बिना नॉलेज या किसी रिलेटिव फ्रेंड्स के कहने पर इन्वेस्ट करते हैं तो उससे बेहतर है कि आप किसी फाइनेंशियल एक्सपर्ट की हेल्प लें। और इस मामले में सबसे बेहतरीन एक्सपर्ट्स Motilal Oswal के पास हैं। Motilal Oswal से जुड़ने पर आपको एक फाइनेंशियल एडवाइजर दिया जाता है जो आपको इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेडिंग से रिलेटेड हर क्वेश्चन का जवाब देता है। यही नहीं, वो आपको इन्वेस्टमेंट से जुड़ी सही गाइडेंस भी देगा।
ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको सबसे पहले लगता है एक Demat Account. Motilal Oswal से जुड़ने के बाद आपको किसी भी चीज की चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन्हें है 30 ईयर से भी ज्यादा का एक्सपीरियंस और साथ में इनके साथ जुड़े हुए हैं 29 लाख से भी ज्यादा कस्टमर्स। Motilal Oswal से जुड़ते ही आपको मिलते हैं बहुत सारे बेनिफिट्स और एक फ्री Demat Account, साथ ही साथ कोई मेंटेनेंस चार्ज भी नहीं देना पड़ता है। Demat Account ओपन करने के लिए आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक प्रूफ लगेगा। आपको रियल टाइम स्टॉक रिकमेंडेशंस भी मिलेंगे Motilal Oswal के मोबाइल एप्लीकेशन पे, जो बिल्कुल फ्री होगा। Motilal Oswal से जुड़ते ही आपको एक वेलकम बास्केट दिया जाएगा, जिसमें आप उनके एआई बेस्ड टूल्स यूज कर सकते हैं और साथ में ब्रोकरेज रिवर्सल भी मिलेगा। ये प्लेटफॉर्म बहुत ही सेफ एंड सिक्योर है। आप इनके मोबाइल ऐप या फोन कॉल से भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो देर किस बात की, डिस्क्रिप्शन में दिए गए Link पर क्लिक कीजिए, अपना नाम, फोन नंबर और सिटी डाल के तुरंत अपना Demat Account खोलिए। फिलहाल तो फिलीपींस ने मनी प्रॉब्लम की वजह से नए नहीं पुराने F-16 ब्लॉक 50 और पुराने gripen C D वेरिएंट को ही कई वर्षों से शॉर्टलिस्ट कर रखा है। F-16 का ब्लॉक 50 30 इयर्स पुराना वेरिएंट है और gripen C D 20 इयर्स पुराना वेरिएंट है। इन दोनों में ही Tejas 1A की तरह मॉडर्न ASA radar और अच्छे जैमर्स नहीं हैं, ना ही इनमें लेटेस्ट टारगेटिंग पोड मिलेंगे और ना ही ये कंपोजिट मटेरियल के बने हैं। कंपोजिट मटेरियल और छोटे साइज के कारण ही तेजस का रडार क्रॉस सेक्शन काफी कम है, इसी कारण इसे सेमी स्टेल्थी फाइटर जेट कहा जा सकता है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ये डिटेल्स जानने के बाद आप खुद समझ सकेंगे कि तेजस को फिलीपींस ने रिजेक्ट किया है या सिर्फ ये न्यूज को सनसनीखेज बनाने के लिए बात उड़ाई गई है। दोस्तों, अगला सवाल राकेश कुमार जी का है। उनका सवाल है कि अगर अमेरिका अपने हजारों फाइटर जेट्स में से 400 या 500 जेट्स यूक्रेन को दे देता है तो क्या ukraine russia को हरा पाएगा? देखिए, इस सवाल के साथ बहुत सारे इफ जुड़े हुए हैं। अगर ऐसा हो जाए तो। अभी तक तो अमेरिका और यूरोप का वेस्टर्न मीडिया यूक्रेन को एक बेबस, बेसहारा, कमजोर और मासूम देश दिखाने की कोशिश कर रहा है, जो अपनी आजादी के लिए हमलावर रशिया से लड़ रहा है। अभी तक अमेरिका और यूरोप यूक्रेन को छोटे हथियार जैसे howitzer, anti tank missile, anti helicopter missile, rifles आदि दे रहे हैं, जिनसे ukraine russia के साथ लड़ाई को लंबा खींच सके। इन मामूली हथियारों से रशिया को हराया नहीं जा सकता है। यह लड़ाई जितनी लंबी खिंचेगी उतना ही डर का माहौल रहेगा। इस माहौल का फायदा उठाकर अमेरिका यूरोपियन देशों को खूब हथियार बेच रहा है।
जर्मनी जैसा देश भी अमेरिका से फाइटर जेट खरीदने को मजबूर हो गया है। पोलैंड के ऊपर दबाव बनाकर सोवियत यूनियन के समय के हथियारों और फाइटर जेट्स को यूक्रेन को दिलवाया जा रहा है ताकि अमेरिका अपने हथियार पोलैंड को बेच सके। दोस्तों, रशिया भी इस लड़ाई में अपने ज्यादा advance fighter jets, hypersonic missiles, nuclear powered submarines आदि को इस्तेमाल नहीं कर रहा है। अमेरिकी एयरफोर्स के पास हजारों फाइटर जेट्स हैं। ऐसे में अगर अमेरिका यूक्रेन को एफ फिफ्टीन या एफ सिक्सटीन या एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट जैसे फाइटर जेट्स देता है तो रशिया भी खुलकर सामने आकर कहेगा कि यूक्रेन तो बहाना है, वास्तव में यह लड़ाई अमेरिका और नेटो ग्रुप के देश ही लड़ रहे हैं। रशिया साफ तौर पर यह प्रचार करेगा कि इस बड़ी लड़ाई के लिए उसे उकसाया जा रहा है। फिर रशिया इसी एक्सप्लेनेशन के साथ किसी एक नेटो कंट्री के ऊपर न्यूक्लियर हथियार गिरा देगा और इसकी जिम्मेदारी अमेरिका को उठानी पड़ेगी। तब अमेरिका बुरी तरह से फंस जाएगा। अगर अमेरिका इस लड़ाई को और आगे बढ़ाता है तो उस पर भी न्यूक्लियर अटैक का खतरा रहेगा। साथ ही साउथ चाइना सी में चाइना भी लड़ाई का नया फ्रंट खोलकर ताइवान पर अटैक कर देगा। अमेरिका दो फ्रंट की लड़ाई नहीं लड़ पाएगा और इसी के साथ अमेरिका की बादशाहत खत्म हो जाएगी, जो अमेरिका कभी नहीं चाहेगा। दोस्तों, अगर एक पल के लिए मान भी लें कि यूक्रेन को 500 F-16 या एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट मिल भी जाते हैं तो भी वो इन्हें ऑपरेट नहीं कर पाएगा। ना ही यूक्रेन इनका खर्चा उठा सकता है, ना ही उनके पायलट्स को ये अमेरिकी जेट्स उड़ाने आते हैं और ना ही यूक्रेन के पास इन जेट्स में लगाने लायक मिसाइल्स हैं। उनकी ज्यादातर एयर स्ट्रिप्स तो रशिया पहले ही बर्बाद कर चुका है। ऐसे में रशिया आसानी से इन अमेरिकी जेट्स को उड़ा रहे बेहद कम ट्रेंड पायलट को टारगेट बना सकेगा। नतीजा यह होगा कि बड़ी संख्या में अमेरिकी जेट्स डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। रशिया पूरी दुनिया में यह फैला देगा कि देखो अमेरिकी जेट्स पूरी तरह से बेकार हैं और वह कितनी आसानी से इस लड़ाई को जीत रहा है। दोस्तों, कुल मिलाकर बात यह है कि अमेरिका सिर्फ छोटे और कमजोर देशों पर ही अटैक करता है, उसे अपने सैनिकों को खोने का बहुत बड़ा डर लगा रहता है। इसलिए अमेरिका कभी भी ऐसे फैसले नहीं लेगा जिनसे उसके ऊपर ही न्यूक्लियर अटैक होने का खतरा बढ़ जाए। इसकी जगह पर अमेरिका इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाकर रशिया को बर्बाद करने और दुनिया से आइसोलेट करने का खेल खेलता रहेगा। दोस्तों, ये थे आपके कुछ सवाल जिनके सटीक जवाब तलाशने के लिए मैंने जितना हो सका उतनी रिसर्च की। उम्मीद करता हूं आपको आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।